आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा आज का प्रश्न है, पुष्प का नामांकित चित्र बनाइए और इसके विभिन्न भागों के कार्यों को लिखिए। यानी कि दोस्तों, हमें प्रश्न में पूछा गया है कि सर्वप्रथम हमें पुष्प का नामांकित चित्र बनाना है तथा उसके जो अलग अलग भाग होते हैं उसके कार्य हमें लिखना है। तो सर्वप्रथम हम देखते हैं कि पुष्प का नामांकित चित्र जो कि हमने पहले से ले रखा है, चित्र में प्रदर्शित है दोस्तों कि जो पुष्प होता है उसके चार भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं पुष्प के? चार भाग। तो देखते हैं दोस्तों पुष्प के चार भाग कौन कौन से होते हैं, जिसमें पहला होता है दोस्तों बाहादल, जिस प्रकार की हम इस हरी पत्ती को देख सकते हैं जो कि पुष्प के नीचे की ओर स्थित होती है, जिसे हम बाहादल के नाम से जानते हैं। तो आइए दोस्तों हम लिखते हैं कि पहला भाग बाहादल। तो देखते हैं दोस्तों इस बाहादल का क्या कार्य होता है। दोस्तों यह पुष्प के अंदर का भाग की रक्षा करता है, यानी कि यह जो पुष्प है इस पुष्प के जो अंदर का भाग है, यह जो भाग है यह बाहर का भाग है, ठीक है, और यह अंदर का भाग है। इस अंदर के भाग की रक्षा करता है, इस अंदर के भाग को बनाए रखता है। तो हम लिख सकते हैं कि पुष्प के अंदर भाग की रक्षा करना या भाग की रक्षा करता है। अब देखते हैं कि पुष्प का दूसरा भाग। दोस्तों पुष्प का दूसरा भाग होता है दल, जिसे हम दलपुंज के नाम से भी जानते हैं, और वह भाग यह होता है जो कि ऊपर की तरफ पाया जाता है, जिसे हम दल या दलपुंज के नाम से जानते हैं, ठीक है, दल या दलपुंज। तो दोस्तों इसका कार्य यह होता है कि यह एक तो रंगीन होता है, रंगदार होता है, और इसे रंगदार पत्ती के नाम से भी जानते हैं, तथा यह कार्य करता है कीटों को आकर्षित करना, यानी कि कीटों को आकर्षित करने का कार्य करता है, क्योंकि दोस्तों इसका जो रंग होता है वह रंगीन होता है, यानी कि कलरफुल होता है, जिसके कारण कीट आसानी से आकर्षित हो जाते हैं, अवशोषित हो जाते हैं और आकर कीट इनके ऊपर बैठ जाते हैं, फूल के ऊपर बैठ जाते हैं। तो दोस्तों यह कीटों को आकर्षित करने का कार्य करता है। तथा तीसरा भाग देखते हैं दोस्तों, जो है पुंकेसर के नाम से, ठीक है, यह दूसरा भाग हो गया तथा तीसरा भाग है पुंकेसर। दोस्तों पुंकेसर जो होता है वह पुष्प के अंदर पुंकेसर नर जनन अंग के अंतर्गत आता है, जिसे नर जननांग भी कहते हैं। क्या कहते हैं? नर जनन अंग।
तो दोस्तों, इसके दो भाग होते हैं, परागकोश तथा पुतंतु, और यह दोनों मिलकर पुंकेसर का निर्माण करते हैं, जिसे हम स्टामेन के नाम से भी जानते हैं। और यह जो परागकोश होते हैं, यह परागकण का निर्माण करते हैं। तो हम लिख सकते हैं दोस्तों कि पुंकेसर पराग कण का निर्माण करते हैं। तथा इसके अतिरिक्त दोस्तों परागकण का निर्माण करने के बाद यह युग्मक का निर्माण भी करता है, यानी कि युग्मक बनाता है। अब देखते हैं चौथा भाग कौन सा होता है। तो दोस्तों चौथा भाग होता है स्त्री केसर, ठीक है। तो दोस्तों जिस प्रकार की हमने देखा यह तीन भागों से मिलकर बना हुआ होता है और इस स्त्री केसर को मादा जनन अंग के नाम से भी जानते हैं। किस जनन अंग से? मादा जनन अंग। तो दोस्तों पुष्प के अंतर्गत दो जनन अंग होते हैं, पहला होता है स्त्री केसर, दूसरा होता है पुंकेसर। पुंकेसर को हम कहते हैं नर जनन अंग, स्त्री केसर को कहते हैं मादा जनन अंग। तो इसका कार्य होता है कि यह फूल का सबसे बड़ा अंदर वाला भाग होता है जो कि जनन क्रिया में सहायक करता है या सहायता करता है। तो हम लिखते हैं जनन की क्रिया में सहायता करता है। और दोस्तों यह जो पुष्प के चार भाग होते हैं, इसे या इन्हीं चार भागों को पुष्प का चक्र भी कहा गया है, पुष्प का चक्र। तो दोस्तों यही पुष्प के भाग होते हैं और इनके कार्य होते हैं तथा यह पुष्प का नामांकित चित्र जो कि चार भागों में बांटा गया है। तो धन्यवाद दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये उत्तर जरूर समझ में आया होगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।